मिलेट्स किसानों के लिए भी भाइदेमंद है और वो भी खास करके छोटे किसानों को दरसल बहुती कम समय में फसल तयार हो जाती है और इसमें ज्यादा पानी की आवश्रक्ता भी नहीं होती है हमारे छोटे किसानों के लिए तो मिलेट्स विशे इस रुप से लापकरी है मिलेट्स के भूसे को बहतरीं चारा भी मना जाता है आजकल युवापीडी, हेल्दी लिविंग और इटिंग को लेकर बहुत फोकस है इस हिसाब से भी देखे तो मिलेट्स में भरपूर प्रोटे फाइबर और मिलरंस मोजुद होते हैं कोई लोग तो इसे सूपर फुड भी बोलते हैं मिलेट्स से एक नहीं अनेक लाब है ओवेसिटी को कम करने के साथ ही दायवेटीज, हाइपरटेंशन और हार्ट रिलेटर डिसिस की खत्रे को भी कम करते हैं इसके साथ ही ये पेट औ कूपोशन के बारे में बात की हैं कूपोशन से लडने में भी मिलेट्स काफी लाब दायग हैं क्योंकि ये प्रोटीन के साथ साथ एनर्जी से भी भरे होते हैं देश में आज मिलेट्स को बढ़ावा देने के लिए काफी कुछ किया जा रहा है इस से जुड़ी रीसर्च और इन्योविशन पर फोकस करने के साथ ही एपियोस को प्रोसाइद किया जा रहा हैं ताकि उत्पादन बढ़ाये जा सके मेरा अपने किसान भाई बहनों से यही आग रहे हैं कि मिलेट्स यानि मोटे अनाज को अधीक से अधीक अपनाएं और इसका